तो दोस्तों नमस्कार, फिर एक बार आपका स्वागत है TNN24 NEWS channel में। और फिर मैं एक ऐसे डॉक्टर के साथ हूँ जिन्होंने कई इलाज किया और कई मरीज यहाँ आकर चले गए हैं। जी हाँ, उस हॉस्पिटल का नाम है आशा हॉस्पिटल, जो नागपुर से नागपुर रोड यानी कि कामठी रोड पर है। या इस हॉस्पिटल में महाराष्ट्र के अलावा मध्य प्रदेश से भी काफ़ी पेशेंट आते हैं। तो मेरे साथ हैं सौरभ अग्रवाल जी हैं, जो Dr.Saurabh agrawal जी है, जो यहाँ के डायरेक्टर भी हैं। उनसे हम बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि आशा हॉस्पिटल में क्या स्पेशलिटी है और किन-किन सुविधाओं के साथ में यहाँ लोगों का इलाज किया जा रहा है। तो आपका स्वागत है सर हमारे टीएनएन में। बहुत बहुत स्वागत,
नमस्कार, मैं आपके चैनल के माध्यम से सारे दर्शकों को नमस्कार कहना चाहता हूँ और आपका बहुत-बहुत धन्यवाद कि आप लोगों तक के और इस सराहनीय काम कर रहे हैं कि लोगों तक के क्या हेल्थ केयर में क्या-क्या नवीनतम चल रहा है इस दुनिया में, वो लोगों डॉक्टरों के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से आप लोगों तक पहुँचा रहे हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद सौरभ सर। तो चलिए शुरू करते हैं इस प्रोग्राम को। जैसा कि आप देख रहे हैं कि TNN24 NEWS channel ने लक्ष्य उठाया है कि 240 नागपुर के बड़े से बड़े डॉक्टर और उनकी स्पेशलिटी, उनके एड्रेस और उनके मोबाइल नंबर आप तक पहुंचाए, ताकि टीएनएन के दर्शकों को जगह से ही कॉल करने की नौबत आ सकती है और वो तुरंत कॉल कर सकते हैं उस स्पेशलिटी जिस डॉक्टर की उनको ज़रूरत है। तो सौरभ सर, अपने आशा हॉस्पिटल हैं और आशा हॉस्पिटल के आप डायरेक्टर भी हैं, आप, आपके फा-, पापा ने भी काफ़ी सेवाएं दी है यहाँ पर, एक नाम है राजेंद्र अग्रवाल जी जिनका नाम है। तो अपने हॉस्पिटल में क्या-क्या सेवाएं चल रही हैं और क्या स्पेशलिटी क्या है अपने हॉस्पिटल की?
अ, हम लोग यहाँ पे 40 ईयर्स से है, मेरे पिताजी 40 वर्ष से यहाँ पे प्रैक्टिस कर रहे हैं डॉक्टर राजेंद्र अग्रवाल, और धीरे-धीरे हमने इस हॉस्पिटल को बढ़ाया और अभी हम लोग सुपर स्पेशलिटी सर्विसेज दे रहे हैं जो कि नीड ऑफ एन आवर है यहाँ पे पेशेंट्स लोगों के लिए। बेसिकली हमारे यहाँ, अ, कार्डियोलॉजी मतलब हृदय रोग, bypass surgeries, CVTS surgeries, valve replacement, brain के ऑपरेशंस, ब्रेन के ट्यूमर के ऑपरेशंस होते हैं, स्पाइन के ऑपरेशंस होते हैं, फिर इसके अलावा कैंसर के ऑपरेशंस, प्लास्टिक सर्जरी, पेट के ऑपरेशंस, देन क्रिटिकल केयर कोई पेशेंट रहा, स्नेक बाइट रहा, हैंगिंग रहा, सुसाइडल है, ट्रॉमा है, रोड एक्सीडेंट है, ऑर्थोपेडिक्स है, जॉइंट सर्जरीज है, नी जॉइंट रिप्लेसमेंट है, देन लिगामेंट सर्जरी है, कुछ जो स्पोर्ट्स इंजरीज बोलते हैं अपन, तो इस प्रकार के, देन कीमोथेरेपी हो गया। तो ऐसे अनेकों बीमारियों का इलाज हम लोग करते हैं यहाँ पे।
सर कितने डॉक्टर हैं यहाँ पे, कितने डॉक्टर सेवा दे रहे हैं?
हमारे पास फुल टाइम ऑलमोस्ट 20-25 डॉक्टर्स हैं और बाद में ऑलमोस्ट 100 विजिटिंग कंसल्टेंट्स हैं, जिसमें, अ, हर प्रकार के डॉक्टर्स आते हैं। इसके अलावा मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी देना चाहता हूँ कि हम लोगों के पास एक कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट में एक ओसीटी मशीन है, उसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। ये पूरे इंडिया में चौथी मशीन और महाराष्ट्र की दूसरी मशीन है जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लैस है ये मशीन। बेसिकली जब एंजियोप्लास्टी करते हैं तो मशीन के द्वारा पता चल जाता है कि स्टेंट कितना साइज़ का लगेगा, उसको कितना इन्फ्लेट करना रहेगा, ऐसे कई प्रकार की जानकारी देता है, स्टेंट को कहाँ पे प्लेस करना चाहिए, जिसके जिसकी वजह से रिजल्ट्स बहुत अच्छे आते हैं। तो जो प्रोसीजर के बाद किसी को स्टेंट ब्लॉक हो जाता है, वो सब हो जाता है, तो वो सब संभावना बहुत कम हो जाती है। तो हम लोगों ने तहसील में रह के ये कोशिश किया है कि लोगों को वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी दे पाए। इसके अलावा हमारे पास मुंबई से अलग अलग स्पेशलिटी के डॉक्टर्स आते हैं, तो बहुत सारे लोग ऐसे रहते हैं जिनको ऑपरेशन नागपुर में नहीं हो पाता है, कॉम्प्लिकेटेड केस है, तो उनको नाग मुंबई जाना होता है, दिल्ली जाना होता है, उन लोग ऐसे प्रीफर करते हैं। तो हम लोगों के यहाँ मुंबई से स्पेशलिस्ट कार्डियोलॉजिस्ट आते हैं हर डेढ़ दो महीने में, और उन लोग आके कॉम्प्लेक्स जो एंजियोप्लास्टी होती है जो नहीं कर पाते हैं डॉक्टर या उन लोग नहीं करना पसंद करते हैं, वैसे कॉम्प्लेक्स केसेस जो उन लोगों के लिए रूटीन है मुंबई के डॉक्टर्स के लिए, वैसे केसेस आके एंजियोप्लास्टीज करते हैं मशीन द्वारा। वैसे ही सेम हमारे पास मुंबई से कैंसर की डॉक्टर की टीम आती है हर डेढ़ दो महीने में, उन लोग डिफरेंट टाइप ऑफ कैंसर के ऑपरेशंस करते हैं, तो वो हम लोग स्कीम्स में भी करते हैं ऑपरेशन। ऐसे ही स्पाइन सर्जन्स आते हैं मुंबई से, ब्रेन के सर्जन्स भी आते हैं मुंबई से, तो मल्टीपल डॉक्टर्स मुंबई से आते हैं।
वैसे क्या रोज़ के डेली कितने पेशेंट आते होंगे?
हाँ, डेली तो हमारे यहाँ ऑलमोस्ट अस्सी नब्बे पेशेंट्स की ओपीडी होती है और दस से पंद्रह पेशेंट्स एडमिशन्स होते हैं, दस से पंद्रह पेशेंट डिस्चार्ज भी होते हैं। दूसरे हम एक और चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, हमारे पास स्पेशल टाइप का माइक्रोस्कोप भी है जिससे ब्रेन ट्यूमर के ऑपरेशंस कर, हाँ ब्रेन ट्यूमर के ऑपरेशंस भी हम लोग करते हैं, लोगों को ये पता नहीं है, ब्रेन ट्यूमर भी हम लोग ऑपरेट करते हैं क्योंकि हमारे पास माइक्रोस्कोप है।
वैसे जनरली उसके लिए मुंबई जाना होता है शायद।
हाँ, नागपुर में भी कुछ ऑपरेशंस होते हैं, कुछ प्राइवेट हॉस्पिटल्स में ऑपरेशंस होते हैं, बट हम लोग योजनाएं में भी ब्रेन ट्यूमर्स का ऑपरेशन करके देते हैं।
और सर ये बताइए कि यहाँ कौन-कौन सी बीमारियों के फ्री में इलाज किए जाते हैं? गरीब लोग जो आते हैं, ज़्यादातर मध्य प्रदेश से भी बहुत सारे लोग मैंने यहाँ देखा है इससे पहले भी, तो उनके क्या-क्या स्कीम क्या-क्या है अपने यहाँ?
अपने यहाँ महात्मा ज्योतिबा फुले, आयुष्मान योजना और इसके ये तो दो गवर्नमेंट की स्कीम हो गई। इसके अलावा जो एम्पेनलमेंट है वो है डब्ल्यू सी एल हो गया, मॉइल हो गया, ई एस I C हो गया, पुलिस पैनल हो गया, ऐसे कई अनेक प्रकार के रेलवे हो गया, तो ऐसे कई अनेक एम्पेनलमेंट्स भी है और बाद में इंश्योरेंस भी है।
कभी दिल ऐसा आपका भावुक हुआ है कि कोई पेशेंट को देखकर आपको बड़ा दुख हुआ अंदर?
हाँ, बिल्कुल हुए हैं भावुक तो हर दो तीन दिन में कोई ना कोई एक ऐसे पेशेंट आता है जो बहुत कॉम्प्लिकेटेड रहता है, उसका बहुत खर्चा हुआ हुआ रहता है दूसरे हॉस्पिटल में, और फिर हम अगर उसको योजना में फ्री में कर दे और फिर वो जब हमको दुआएं देके जाते हैं, हाँ, तो वो वो मौका रहता है भावुक होने का।
खुश हो जाता है।
कुछ कुछ बीमारी ऐसी रहती है जो हमको पता है कि ये ठीक हो सकती है, बट वो लेट हो गया तो फिर वो भावुक हो जाते हैं हम लोग कि भैया अब हम कुछ कर नहीं पा रहे। तो बहुत सारे इंसिडेंसेस है, क्योंकि अपन स्वास्थ्य से डील कर रहे हैं तो बहुत सारे इंसिडेंसेस आते हैं जहाँ पे भावुक हो जाते हैं।
दोस्तों, डॉक्टर और पेशेंट का जो रिश्ता होता है ना, एक परिवार का रिश्ता होता है। बिल्कुल जिस भी हॉस्पिटल में अगर आप जाएं वहाँ एक आपका संबंध बन जाता है और कहीं ना कहीं आप उससे कनेक्ट हो जाते हैं। तो आप अगर अच्छे होके हॉस्पिटल से बाहर निकलते हैं तो डॉक्टर की पूरी टीम, उनका स्टाफ, वो खुशी के मारे झूम उठता है, आपको बधाई देता है। आपने देखा होगा, कई बार सुना भी होगा, बहुत सारे जो बच्चे हैं आजकल एमडी ले रहे हैं, गांजा तक पी रहे हैं, तंबाकू ले रहे हैं। तो ऐसे न्यू जनरेशन को आप क्या बत-, कहना चाहते हैं, क्या मैसेज है आपका?
बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछे। देखिए कैसा है, खराब आदतें और ख़राब चीज़ों का सेवन करना हेल्थ के लिए बहुत हानिकारक होता है। मेरा उससे ऊपर एक और चीज़ कहना है कि जिनको ख़राब आदत नहीं भी है उनके लिए भी फूड मतलब आहार और विचार, मतलब आप क्या खा रहे हो और क्या सोच रहे हो उसके ऊपर आपका हेल्थ बहुत निर्भर करता है। तो आपका खान पान भी अच्छा होना चाहिए, गलत आदत तो डेफिनेटली नहीं होना चाहिए और साथ में विचार भी अच्छे होने चाहिए साथ साथ।
दोस्तों, अ, डॉक्टर साहब का, Dr.Saurabh agrawal जी का साफ साफ ये कहना है कि आप घर का खाएं, आप बाहर का नहीं खाएं। बाहर का खाने से कितने दिनों का रखा हुआ होता है, उससे आपकी सेहत पर, आपकी तबीयत पर भी ख़राब असर कर सकता है। सौरभ सर, आप क्या कहना चाहते हैं? और लास्ट में हमारे TNN24 NEWS channel के दर्शकों को जो आप मेडिस, मेडिकल जो है एक हमने हमारा TNN24 NEWS channel को बना लिया, आप त-, आपके अच्छे विचारों को, अच्छी बातों को हम लोग उन तक पहुँचाते हैं।
मैं बस एक ही चीज़ कहना चाहूँगा लोगों को आपके माध्यम से कि प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप लोग कराएं अपने हार्ट का, क्योंकि आकस्मिक कभी भी मृत्यु हो जाती है, हार्ट अटैक आता है, पेशेंट जब कॉम्प्लिकेशन हो जाता है तब बहुत बार कोई गवर्नमेंट स्कीम में भी चीज़ें नहीं हो पाती है और पेशेंट का पैसा भी खर्चा हो जाता है। तो बेटर है, बहुत सारी बीमारियां ऐसा है जो प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप से ठीक हो सकती है। आप सोनोग्राफी कराएं, आप ब्लड टेस्ट कराएं, साल में एक बार अपनी जांच कराते रहे तो उससे आप भी जागरूक रहेंगे अपने स्वास्थ्य के प्रति, और साथ में अगर कोई छोटी-मोटी बीमारी भी उत्पन्न हो रही हो तो वो पकड़ में उसको इलाज करके उसको वहीं पे अपन ख़त्म कर सकते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर हमारे TNN24 NEWS channel से जुड़ने के लिए।
आपका बहुत-बहुत धन्यवाद जो आपने, अ, लोगों तक की ये बात पहुंचाई। बहुत-बहुत धन्यवाद।
दोस्तों, कहते हैं ना कि जान है तो जहान है, वरना जान नहीं तो कुछ भी नहीं। तो आप भी अपना ख्याल रखें, अपने परिवार का ख्याल रखें, अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें और बने रहिए लगातार TNN24 NEWS channel के, अ, इस स्क्रीन पर आगे 240 डॉक्टरों के बहुत ही ख़ास और नॉलेजेबल वीडियोस के लिए। तो TNN24 NEWS channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद।